आज हम ट्रइड पेंटिंग करेंगे, अर्राइड हम ट्रइड के लिए जश्य के लिए लिए एक ट्राइड बिलूिधार रहा है और कलर इस में रहा थोड़े thread की उपर कि हम इसकी जो इसमें पिजन दिया हुआ है चैनल जूसमें जो पक्षी दिया है चैनल हम गर्दन को पहले बना सके ठीक है तो हमने ये और ये आप जैसे हमेँ धाइब देट इसको हम यहाँ पर रखेंगे और इसको ठ्रेड को हमने दोनों साइड से यह सी खीचना है हाइसे ठीक है यह हमने खीच एदिaci कह गई हम नैक बन गई है ठीक है और यहाँ पर हम इसकी चॉंच बना देंगे यह देखो यहाँ परठोट है व क्या हम वह हम हम स्केचच पैंसल से भी कर सकते हैं ठीक है अब हम ब्लू गलर लगाएंगे हरें फिर अब च्पर अब बैसे हम सबसे ठिक है यह हमने इस में त्रेड औरेंज कलर लगा लिया दिखो यह अब इसको हम यहां पर इससे रखेंगे यहां पर हमने इसको आइसे रखेंगे हमने इसको इस रख लिया वड़ अब हम इसको फिस को फिर से और il See पर रखा और इस थ्रड को हम फिर से खीचेंगे ठीक है ठीक है यह हमने खीच दिया यह बन गया अब हम blue color लगाएंगे इसी थ्रेट के ओपर हम grow color लगाएंगे है ठीक है यह देखो हमने ब्लू कलर लिया है ठीक है यह हमने देखो इसने ब्लू कलर लगा दिया और ब्लू कलर लगाने के बाद हम इसको उठाकर यह देखो ठीक है ब्लू कलर लगाने के बाद हम इसको यहाँ पर इस वड़े शेप में रखेंगे अब फिर से हम हार्ट पेपर को लेके इसके उपर रखेंगे यहाँ पर और इसको ऐसे खीचते हैं ठीक है यह हमने इस पेपर को थ्रैड को खीचती है ठीक है अब हम दुबारा यहीं कलर लगाएंगे क्योंकि हमारा कम्प्रीट नहीं हो पा रहा है तो हम इसको दुबारा से कलर लगाएंगे ठीक है दुबारा कलर लगाने के बाद हम क्या करेंगे इसको फिर से रखेंगे और एक बार फिर से इसको ऐसे ही कीचेंगे ठीक है अब हमने इसको ऐसे रखा यहां पर और यह हार पेपर को ऐसे रखा और इसको फिर से कीचती ऐसे ठीक है यह हमारा अब चार पेंटिंग ठीक है बन जाएगी यह हमने इसकी चौँच बना दिया हम इसको ब्लैग भी बना सकते हैं ठीक है आइस लगा देंगी हम और ऐसे ही आप इसको ग्रीन कलर लगा कर यहां पर ग्रीन टच दे सकते हैं ठीक है जैसे हमने फ्रेट लिया अब हम फ्रेट के ऊपर यहां पर इसको ग्रीन कलर अदाएगी और इसमें यहां पर हम इसको पेड़ की डाली की तरह हमने इसको शो करना है ठीक है अब हमने इसको यहां पर रखा ऐसे किया फिर से यहां पर ठ्रेट को रखा फिर से ऐसे किया ठीक है आप इस तरह से आप इसको कंप्लीट करके जल्दी से मुझे चेक कराएंगी ठेंक यू